सारी इलाकवा छेत्रों में ये संदेश भेज रहा है हम भी घास भुसा चाड़ा साफ सफाई होती है गुड नियूज आपको देना चाहते हैं नमस्कार समचार सुर्ख्यों आपका स्वागत है मैं और एंगिला 2.0 का बाज में इस बाद हम जमालपूर भागलपूर के बिच कल्यानपूर रोड रेलवे इस्टेशन रेलवे ट्राक पर है कल्यानपूर रोड रेलवे ट्राक के ऊपर एक मालगरी गुजर रही है जो कि मालगरी के एक्सल में इस तरह का घास जा रहा है इस तरह का घास जा रहा है तो ये ख़बर अच्छी है रेलवे मालदा मंडल मालदा डिविजन की एक ऐसी घटना गुड नियूज आपको देना चाहते हैं देखें इस तरह जो मालगरी खास करके मालगरी में ऐसी सुवधा रहती है तक कि घास भुशा चाड़ा रखने की ओप्शन रहती है देखें इसे तरह हर बोगी में घास भुशा चाड़ा फसा दिया होगा साथ तो उस तरह भी फसाया होगा ना जोने इस बोगी में यहां समहा रखा होगा इसी तरह ना जोने और कितने मालगरियों में आपको घास भुशा चाड़ा मिलेगा यह घास भुशा चाड़ा जो इस मालगरी के बोगी के एकसल में फसा के रखा है यह जहां सैटिंग में लगा होगा जहां लगा हुआ होगा तो क्या करता है कर्मिक जो रहता है रिल्वे कर्मिक घास भुशा साफ करने वला तो यह उखार करके इसमें फसा दिया ये अच्छी खबर है एक संदेश जा रहा है ये मालगरी जहों तक जाएगी ये मालगरी कुछ ना कुछ संदेश देते हुए जा रहा है देखें पहला नमर तो हमारा बिहार हर्याली है ये है और रेलवेग तरफ से अच्छी खबर ये जाएगा कि ताकि जहों भी इसका स्टोग है जहों साइटिंग है वहों भी घास भुसा चड़ा साब सफाई होती है ना कि जंगल जहार कुडा कचरा रहता है बस इतनों सा आपको खबर देना था रेलवेग मालद मंडल मालद डिवजन की और से अच्छी खबर है ना कि कोई इसको हिंस जो साफ किया है वो अच्छी नौलेज विला होगा साथ प्राचिन इतिहास प्रातत विवाग से पढ़ाई किया होगा मेट्रिक इंटर जो वे कलास किया होगा प्राचिन इतिहास के चात्र ये जहनता है कि हम किस तरह कौम करेंगे ताकि आने वाली भविस में इसका परमौन मिलेगा एक तरह से मालद मंडल में मालद डिविजन के अंदर रेलवेट रखे थुरू कुछ सारी इलाकव छेत्रों में ये संदेश भेज रहा है कि देखिए हम साफ सफाई करते हैं साफ सफाई कुरा कचरा को इस रेलवे मालगारी के एक्सल में फशा कर भेज रहें ताकि आप भी साफ सफाई करिए ये सारी बात है चलते हैं फिर मिलता है किसी नेस्ट वुडियो में तब तक के लिए माल्दा मंडल माल्दा डिविजन रेलवे ट्रक मालगरी की खबरे इतना सा